आखिरकार केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 2023-24 का Budget पेश कर दिया। लेकिन कुछ ऐसे टैक्स भी हैं जिनके बारे में जानकर आप चौंक जाएँगे। तो चलिए जानते हैं दुनिया के अजीबो गरीब टैक्स के बारे में। आपको जानकर हैरानी होगी कि इंग्लैंड और वेल्स के राजा विलियम्स तृतीय ने साल सोलह में खिड़कियों पर टैक्स लगाया था। दरअसल राजा के खजाने में एक पैसा भी नहीं था, इसलिए उन्होंने इसे सुधारने के लिए ये उपाय अपनाया था। खिड़कियों पर भी टैक्स उनकी संख्या के हिसाब से देना होता था। जिन लोगों के घरों में 10 से ज्यादा खिड़कियां होती थी, उन्हें 10 शिलिंग तक टैक्स देना पड़ता था। इस कर को अठारह सौ इक्यावन में समाप्त कर दिया गया। हेनरी एट, जो कि इंग्लैंड का राजा था, सन 1535 में उसने सिर्फ दाढ़ी रखने पर टैक्स लगा दिया था। व्यक्ति की विरासत के अनुसार उससे कर वसूल किया जाता था। हेनरी की मृत्यु के बाद उनकी बेटी एलिजाबेथ प्रथम ने यह आदेश जारी किया था कि दाढ़ी पर दो सप्ताह से अधिक का समय देना होगा। सोलह में रूस के राजा पीटर द ग्रेट ने भी दाढ़ी रखने पर टैक्स लगाया था। साल 1971 में अमेरिका के रोड आइलैंड की माली हालत काफी खराब हो गई थी। ऐसे में डेमोक्रेटिक स्टेट विधायक ने शारीरिक संबंधों पर दो डॉलर का टैक्स लगाने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन ये कभी लागू नहीं हुआ। दूसरी ओर जर्मनी में वैश्यावृत्ति कानूनी है। वहां 2004 में एक कानून के तहत टैक्स के तौर पर 150 यूरो देने पड़ते थे। ये कर केरल में त्रावणकोर के राजा द्वारा निचली जाति की महिलाओं के स्तन ढकने पर लगाया गया था। इसमें नाडर, एजवा, थिया और दलित महिलाएं आती थीं। अगर ये महिलाएं अपने स्तन को ढक कर रखती थीं तो उन्हें काफी ज्यादा टैक्स देना पड़ता था। जब नांगेली नाम की महिला ने टैक्स देने से इनकार कर दिया तो विरोध में अपने स्तन तक काट डाले। बाद में उनकी मृत्यु हो गई और राजा को कर को समाप्त करने के लिए मजबूर होना पड़ा। वहीं न्यूजीलैंड में अगर मवेशी डकार लेते हैं तो किसानों को टैक्स देना होगा। दरअसल सरकार ने ये कदम ग्रीन हाउस गैसों की समस्या को रोकने के लिए उठाया है। न्यूजीलैंड में ग्रीन हाउस गैस की समस्या में जानवरों की डकार की बड़ी भूमिका है। शोध में कहा गया है कि इनकी डकार से ग्रीन हाउस गैसें निकलती हैं।